यूपी की संबल में समाजबादी पार्टी के सांसा शाफिक और रमान बर्ग एक बार फिर से बीजेपी सरकार पर भढ़क गए हैं सपा सांसा शाफिक और रमान बर्ग ने बीजेपी पर भढ़कते हुए ब्यान दे कर कहा कि मुल्क के हालाद भूत खराब हैं बहुत नाजुक है मुल्क में मौबली चिंग बलातकार और जुलम जायत्ती हो रही है इंतिहात की जरूरत है लेकिन बीजीपी सरकार में मौबली चिंग और जुलम जायत्ती के खिलाफ कोई कानून नहीं बनाया जा रहा यह मुल्क सभी कौम के लोगों का है सभी कौम के लो तो रमान बर्ग ने अपना यह बयान समारबादी पार्टी के संदक्षक मुलायम सिंग के जरम दिन के मौके पर आयोजित कारेकरम के दुरान दिया है सपासांसा शफिक और रमान बर्ग ने बीजीपे पर भड़कते वे बयान देकर कहा कि बीजीपी सरकार में मुल्क के हाला वो का है हर कौम के लोगों ने देश की अजादी के लिए कुर्बानी दी है जिसमें मुसल्मानों की कुर्बानी सबसे अधिक है का हो सरदार हो पंजाबी हो कैसा हो कुछ भी हो बारहल सब को मिलकर इस मौके पर अकले श्यादब के हाथों को मदबूत करना चाहिए और मदबूत करके यूपी को जीतना चाहिए कि अल्ला से भी दौा करने के परवर्दिगार हमें बारहल अच्छे हाथों में यह गवर्मेंट दे दे जिससे के हिंदोस्तान तलकी कर सके और गरीब आदमियों को किसानों का और नोजवानों का सबका भला हो सकते किसानों के परदर्शन में पाकिस्तान के जिंदाबाद के नारे लगे उस पर क्या कहना चाहिए यह तो यह बातें तो सामने लोग मैं कहूंगा के प्रिप्यार्ड होती है प्रिप्लान होती है सारे प्रिप्लान है यह यह सारी कराई जाती है चाहके इस मकसद को भुलाने के लिए इस वक्त आदमी भूलागा नहीं अपनी परिशानियों को भूल नहीं सकता मेरी सारे जन्ता से गुजारिश है सारे हिंदु मुसल्मानों से सिकों से और हर बिरादी के इसाईयों से सबसे छोटों से, बडों से दलितों से OBC से सबसे मेरी गुजारिश है कि इस वक्त ये न देखें कि कौन कौन ये BJP तुमारा जो इस वक्त दिखला रहे हैं कि साब हमने ये किया वो किया इस अब जूटे वाइदे हैं इनके न ये पूरे किये हैं न करेंगे इस वक्त सरकार बदलने के लिए अच्छा वक्त है सब लोग मिलकर अकलेश के हाथों को मदबूत करें और अपना कीमती वोट देकर हमें शुक्रिय का मौका दें तो इन्शालला हिंदोस्तान का नक्षा बदलेगा हिंदोस्तान के हालाद बदलेंगे हिंदोस्तान आगे बढ़ेगा अब साब एक सवाल हो रहे शाक्षी महराज ने एक बैन ओर दिया है उन्होंने ये कहाए कि कानून बनते हैं बिगरते हैं और दोवारा भी बन सकते हैं अगर जो कानून रह गया हो तो उसको दोवारा भी ला सकते हैं तो इसमें क्या देख रहे हैं कि अभी क्रिश्टी कानून का उन्होंने देखा है कि नरिन्द मौदी ने वापस का इलान किया और ऐसे मैं अगर शाक्षी महाराज ये कहते हैं कि दुवारा बन सकते हैं तो ये बात ये गलत है बिल्कूर उनकी और इस तरीके से लोग धोके में नहीं रह सकते और ये कानून बदलते हो बनते रहते है वो तो एक अलेदा बात है लेकिन जो चीज हमारे सामने मौजूद है उसके लिए इनकी आँख आज तक नहीं खुली एक साल होने कुआ गया इनके दिल में कोई दर्थ पैदा नहीं हुआ कोई तड़ब पैदा नहीं हुई कि हम इन किसान भाईयों के लिए भी कुछ करें बलके ये इस बात के शायद मुंतजिर थे के अलक्षन आवे यूपी का अलक्षन और पांच अलक्षन और अभी चार्च और बाकी हैं वो भी हो रहे हैं तो होंगे तो इसमें चाहते हैं कि इनको धोका देकर अब ये इनसे वाइदा करका जूटा वाइदा करने के बाद में और इनको मतलब ये के अपना वोट ले ले किसान या ऐसे में वोट नहीं देगा ये जब तक ने के बाद में और इनको मतलब ये के अपना वोट ले ले और आधार ऑज़्यए वट नहीं देगा दोबारा कानुन लाएंगे ये जब तक कानून नहीं बनेगा जाफ्टे में और ऐम एंसपी जब तक के उसके लिए कोई कानून नहीं बनेगा उस वठ anytime कह चुके हम नहीं मानें गे हम हम समाजवाधी का आने वाले जुशनाब उसमें सबसे एहम हैं मुद्दा क्या रहेता वह पुर चैनिद लेने कर देंगा इंए कानून को जोबानी कहना नहीं होता तो कल को फिर लागू कर देंगे़ वो जब तक कि इस पर कोई खानून नहीं बनेगा वो उसके लिए राजिन नहीं होंगे और उसके बाद में हमारा जो उस वक्त हमारी और तोने हमारे बार्दों ने भी और तोने मिलकर जो धरने दिये थे उसी लाइन पर आज ये किसान काम कर रहा है और हम भी चाहते हैं हमारा ये भी मतालबा है कि वो ये ने से जो है वो ये क्या है एनरे एनर्सी जो लगा था इसको भी वापस ले जाए है ये भी हमारा मतालबा साथ में और किसान भी कह रहा है कि ये भी वापस होना चाहिए तो इसलिए अभी बहुत मतालबा बाकी है असिल काम तो अभी बाकी है ये जुबानी कह देने से कि खतम हो गया कानून ऐसा कानून खतम नहीं होता है